Hello everyone, welcome to Legal Minds Group. आप सभी को दशहरे की हार्दिक बधाइयाँ और हम यही कामना करते हैं भगवान श्री राम से कि आप लोग सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपनी पढ़ाई को, अपनी नॉलेज को हमेशा इंक्रीज़ करते रहें। चलिए इसी पॉजिटिविटी के साथ इसी लेक्चर को शुरू करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Inherent Power of High Court PART 3। इससे पहले हमने दो पार्ट, अ, रिलीज़ किए हैं और आप उन दोनों को देखिएगा। जब वो दोनों देख लें तभी इस पार्ट पे आइएगा। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैंने पिछले दो पार्टों में बताया कि जो इनहेरेंट पावर होती है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर होता है हाई कोर्ट का, और ये जो पावर होती है वो सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं होती है। तो आज हम ये चार रीजंस देखेंगे कि ये क्यों पावर नहीं होती है, क्या उसका रीज़न है। देखिए, पहला रीज़न ये है कि Supreme Court does not have a original और सुपरवाइजरी जुरिस्डिक्शन। तो सुप्रीम कोर्ट के पास किसी भी प्रकार का कोई भी डज नॉट हैव ओरिजिनल और सुपरवाइजरी जुरिस्डिक्शन, तो उनके पास किसी भी प्रकार का कोई ओरिजिनल या सुपरवाइजरी जुरिस्डिक्शन नहीं होता है। जब भी हमें सुप्रीम कोर्ट जाना होता है तो हम एसएलपी में, मतलब स्पेशल लीव पेटिशन में ही, आर्टिकल 136 में ही जा सकते हैं। उसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होता है। दूसरा कि जिस तरह से हाई कोर्ट के पास सुपरवाइजरी फंक्शंस होते हैं सेक्शन 483 CrPC में, वैसे सुप्रीम कोर्ट के पास कोई सुपरवाइजरी फंक्शन नहीं होते हैं, ठीक है। और जो कि सुप्रीम कोर्ट की जो पावर्स हैं वो बहुत वाइड है, जो आर्टिकल 32 और 142 आर्टिकल में दे रखी हैं संविधान में, तो वो पावर्स ही वो एक्सरसाइज करते हैं, which is somewhat like inherent powers. पूरी तरह से इनहेरेंट पावर नहीं कहेंगे, लेकिन सिमिलर काइंड ऑफ पावर्स उनके पास सुप्रीम कोर्ट के पास होती हैं जो ऑलरेडी वो एंजॉय करती हैं। और जैसे कि आपको पता होगा कि सेक्शन 406 में हम विड्रॉल करते हैं केसेस का टू ट्राई इटसेल्फ, तो सुप्रीम कोर्ट खुद केस को विड्रॉ करके, अ, ट्राई नहीं कर सकती है। तो ये चारों कारण हैं जिनकी वजह से सुप्रीम कोर्ट के पास इनहेरेंट पावर नहीं होती हैं। बट इनहेरेंट पावर ना होने का मतलब ये नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट के पास पावर नहीं होती है। सुप्रीम कोर्ट के पास पूरी पावर होती है, लेकिन इनहेरेंट पावर नहीं होती है। उसके पास और भी सिमिलर पावर्स हैं, जैसे आर्टिकल 32 है, आर्टिकल 142 है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अपीलेट पावर है, बहुत सारी पावर्स हैं जो हाई कोर्ट के पास नहीं होती हैं। तो सुप्रीम कोर्ट का अपना एक अलग फंक्शन है, एक अलग रोल है, वेयर एज जो हाई कोर्ट्स हैं उनका एक अलग रोल है, एक अलग फंक्शन है। एक क्वेश्चन हमेशा आता है दिमाग में कि हम नथिंग को यूज़ क्यों करते हैं, हम नॉट विद स्टैंडिंग को यूज़ क्यों नहीं करते। देखिए, नथिंग का मैंने आपको पहले भी अर्थ बताया कि जो नथिंग है उसका मतलब होता है सेविंग। तो अगर हम कोई भी चीज़ बचा रहे हैं तो हम नथिंग यूज़ करेंगे, और अगर हमें कोई भी ओवर राइडिंग प्रोविजन लगाना है तो हम नॉट विद स्टैंडिंग यूज करेंगे। तो इस प्रोविजन में नथिंग इसलिए यूज्ड है क्योंकि कोई कॉन्फ्लिक्ट है ही नहीं, जो भी एक्सप्रेस प्रोविजन है और जो इनहेरेंट पावर है, क्योंकि दोनों का जो अल्टीमेट पर्पस है वो क्या है, एंड्स ऑफ जस्टिस। वो चाहते हैं कि न्याय मिले, लोगों को न्याय मिले, जो भी इस CrPC के प्रावधान को पढ़ेगा उसको न्याय मिले। तो अगर हमें न्याय देना है तो हमें न्याय देने के लिए एक्सप्रेस प्रोविजन का सब सहारा लेना पड़ेगा। अगर एक्सप्रेस प्रोविजन नहीं है तो उस केस में हम, अ, इनहेरेंट पावर को यूज करेंगे। दोनों का अल्टीमेट पर्पस क्या है, न्याय देना, एंड्स ऑफ जस्टिस, ठीक है। तो इसीलिए हम यहाँ पे नॉट विद स्टैंडिंग नहीं यूज कर सकते हैं। इसलिए यूज नहीं करते क्योंकि कोई कन्फ्लिक्ट ही नहीं है दोनों के बीच में। अगर कोई कन्फ्लिक्ट होगा तभी तो हम नॉट विद स्टैंडिंग यूज करेंगे, राइट। तो क्योंकि बोथ ऑफ देम जो इनहेरेंट पावर और एक्सप्रेस प्रोविजन है वो कॉम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर है, दोनों एक साथ पढ़े जाने चाहिए, एक साथ एक दूसरे के, अ, सपोर्ट में पढ़े जाएँगे तो ज़्यादा अच्छा होगा और वो पावर्स जो होंगी वो और ज़्यादा इन्हांस हो जाएँगी। तभी हम इन दोनों को बोलते हैं कि they are to be read complementary to each other. तो कोई किसी के कन्फ्लिक्ट में नहीं है, दोनों टू फ्रेंड्स हैं, दोनों दो दोस्त हैं, जो, अ, दो दोस्त मतलब इनहेरेंट पावर और एक्सप्रेस प्रोविजन। अब आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि अगर ये दोनों दोस्त हैं तो फिर हमें इनहेरेंट पावर को प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत क्या है। देखिए, हमारा जो, अ, जो हमारा लेजिस्लेटिव विजडम है वो उसको कभी भी अमेंड कर सकता है भविष्य के लिए। तो कोई इसको अमेंड करके ऐसा कोई प्रोविजन ना बना दे जिसकी वजह से ये इनहेरेंट पावर अफेक्ट हो जाए, इसलिए हमने नथिंग यूज़ किया है, ठीक है। कि अगर कोई मान लीजिए अमेंडमेंट हुआ और अमेंडमेंट के बाद मान लीजिए कोई ऐसा प्रोविजन आया जिस प्रोविजन से इनहेरेंट पावर डिस्टर्ब हुई, तो वो डिस्टर्ब ना हो पाए, उसको बचाने के लिए हमने नथिंग यूज़ किया गया। तो अगर वो बची रहें, बस हमारा अल्टीमेट पर्पस है वो प्रोटेक्टेड रहें, सेव्ड रहें। अगर कन्फ्लिक्ट में है अभी तो नहीं है, फ्यूचर में अगर हो जाता है ऐसा कोई प्रोविजन लेजिस्लेटिव विजडम से या किसी और अमेंडमेंट की वजह से, तो उस केस में वहाँ पर हम लोग जो हैं बचे रहें, ये हमारा अल्टीमेट पर्पस है। इसमें दो इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं, एक Balkar Singh versus Jagdish and others 2005 supreme court, एक Messrs Zandu pharmaceuticals works limited versus Mohammad Saraful Haq. ये दो केसेस आप अपने जब भी आंसर्स लिखें तो उनको साइट ज़रूर करिएगा, तो ये दोनों केसेस आपको हेल्प करेंगे जब भी आप, अ, इनहेरेंट पावर्स का डिस्कशन करें। एक चीज़ और बिफोर मैं, जिससे पहले मैं lecture ख़त्म करूं, मैंने कई लेक्चर्स लोगों के देखे हैं इनहेरेंट पावर्स के, ये टॉपिक हर जगह डिस्कस नहीं किया गया है। अ, एक चीज़ मुझे यहाँ बतानी है कि जो हमारे लेक्चर्स होते हैं बहुत ही, अ, डिटेल्ड मैनर में, बहुत ही एडवांस लेवल में बनाए जा रहे हैं। तो हम यही चाहेंगे, अपेक्षित है आप सभी से अनुरोध है कि आप लेक्चर्स को लाइक करिए, लेक्चर्स को पे कमेंट करिए, अपना फीडबैक दीजिए, जो भी आपका कहना है, जो भी आपका बताना है, आपको अच्छा लगा नहीं अच्छा लगा, जो भी आपका है, हम उसको अगर आप बोलेंगे अच्छा लगा तो वील गेट मोटिवेटेड, अगर आप कहेंगे अच्छा नहीं लगा तो we'll try to improve our quality, we'll try to improve our content, we'll try to improve our material which we are providing, है ना। तो क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, हम लोगों की टीम है जो लेक्चर्स को प्रिपेयर करती है, तो हम लोग चाहते हैं कि आप हमें मोटिवेट करें, हम लोगों को, हमें, हमें ये नहीं है कि आप हमें आज सब्सक्राइब कर दें और फिर आप हमें भूल जाएं। We don't want that. हम चाहते हैं कि आप हमें सब्सक्राइब करें तो हमारे साथ जुड़े रहें, अपनी नॉलेज को ग्रो करते रहें। तो ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हैं आपकी ग्रोथ के लिए, हमारी ग्रोथ के लिए, इसमें दोनों का ही फ़ायदा है। ठीक है, हमारी ग्रोथ कैसे, क्योंकि हम लोग एक, एक सोशल कॉज के लिए कर रहे हैं और आपका फ़ायदा ये है कि आपको नॉलेज मिल रही है, नंबर वन। नंबर टू, जितनी अच्छी नॉलेज आपको होगी, जितनी डीप नॉलेज आपको होगी, उतना ज़्यादा आपके फ्यूचर के लिए अच्छा होगा। मैंने कई सारी लेक्चर्स देखे हैं लोगों के जहाँ पे वो बस वीडियो दिखाते हैं, प्ले करते हैं, बैकग्राउंड में कोई फ़ोटो दिखा देंगे और वो बस ऊपर ऊपर से knowledge they are providing. But जो एक डीप नॉलेज है, एक इंटेंस नॉलेज है, एक प्रॉपर नॉलेज जो आपको मिलनी चाहिए, वो आपको बिना स्लाइड के नहीं मिल सकती है, बिना कंटेंट के नहीं मिल सकती है। तो वो content is very very crucial. और कंटेंट के अलावा आपको समझ में भी आना चाहिए एग्जाम्पल्स के थ्रू। तो अगर आपको वो चीज़ें चाहिए, अगर वो आप चाहते हैं कि ऐसा कुछ हो, तो प्लीज़ ये देखिए कि यूट्यूब चैनल जो है उसका मैक्सिमम बेनिफिट उठाइए और अपने आप को, अपने लेवल को, अपने लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग को, अपने, अपने आईक्यू को, लीगल आईक्यू को इंक्रीज़ करिए। तो जितना ज़्यादा आप उसको इंक्रीज़ करेंगे उतना ज़्यादा आप लोगों के लिए अच्छा होगा। इसी पॉजिटिविटी के साथ आज का लेक्चर यहीं समाप्त करते हैं। So thank you so much for staying tuned with our lecture. हमें बहुत अच्छा लगता है जब आप लेक्चर्स को सुनते हैं, देखते हैं, कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि 2011 में चैनल बना था और कंसिस्टेंसी नहीं रही पाई इस चैनल के साथ, और मेरे भी काफ़ी कमिटमेंट्स रहते हैं towards clients, towards other things, तो मैं भी ज़्यादा टाइम नहीं निकाल पाता हूँ। लेकिन अब मैं थोड़ा सा, मैंने अपना शेड्यूल इस तरह से बनाया है कि आपको डेली एक लेक्चर तो मैं दे पाऊँ अपनी तरफ से, कितना मैं कंट्रीब्यूशन ज़रूर करूँगा और लेक्चर्स आपके रेगुलरली आएंगे। ये मैं कमिटमेंट ऑलरेडी दे चुका हूँ और ये कमिटमेंट हमेशा आपके साथ रहेगा। दूसरा, ये कमिटमेंट मुझे मैंने दिया है कि आप लोग भी इस चीज़ को बहुत ही सीरियसली लीजिए। ये बहुत ही डीप टेक्निकल इंटेंस नॉलेज है, सिंपल है। अगर आप कंसिस्टेंटली इसको सुनेंगे, कंसिस्टेंटली इसके नोट्स बनाएंगे, अगर आपको हमारी तरफ से नोट्स चाहिए, इस स्लाइड को चाहिए, ये स्लाइड आपको चाहिए या वो चाहिए, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अपने उसके लिए, क्योंकि हमारे पास स्लाइड्स देने का कोई प्रावधान नहीं है एज ऑफ now, और हम किसी और चैनल पे जाना नहीं चाहते हैं। अभी हमारे लिए यूट्यूब हमारी प्रेफरेंस है, तो इसी वजह से हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देखें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको इंजॉय करें इस lecture को अलॉन्ग विद what जो भी हम डिस्कशन करते हैं लेफ़्ट राइट का। और इसी पॉजिटिविटी के साथ इस lecture को यहीं समाप्त करते हैं। आपका दिन शुभ रहे। Wish you a very very happy Dussehra. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।